हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Share Market में। बात करेंगे रतन इंडिया के बारे में। देखिए, यहाँ पर मैं फंडामेंटल बिल्कुल भी एनालाइज नहीं करूँगा, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी दो या तीन बार वीडियो बना चुका हूँ, उसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। मैं बस आपको थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहता हूँ इस कंपनी के बारे में, ताकि आपको थोड़ा सा ब्रीफ में आइडिया मिल जाए कि कंपनी क्या काम करती है और यहाँ पर क्यों थोड़ा सा रिस्क अब ज़्यादा बढ़ चुका है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। देखिए, इस कंपनी ने पिछले कुछ टाइम से हमें ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। उसके पीछे रीज़न क्या है कि कंपनी ने एक बाइक लॉन्च करी थी, Revolt R V four four hundred, three hundred, दो तीन वेरिएंट थे, वो काफ़ी ज़्यादा बिकी, इतनी ज़्यादा बिकी कि कंपनी ने नए ऑर्डर लेने बंद कर दिए। और जिस दिन कंपनी का रिजल्ट आया था, कंपनी ने यह भी शो करा अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट में कि उन्हें ऑपरेशन फ्रॉम रेवेन्यू, मतलब कंपनी जो काम करती है वहाँ से रेवेन्यू जो है वो ज़्यादा जनरेट हुआ है, लेकिन एंड में कंपनी ने लॉस शो करा है इस पीरियड में। उसके लिए क्या रीज़न था कि कंपनी ने एक्सपेंस इंक्रीज़ कर दिए। वो कहाँ इंक्रीज़ हुए थे? कंपनी के एक्सपेंस हुए थे उसके जो एम्प्लॉयज़ है, एम्प्लॉयज़ बेनिफिट में। तो वो भी चलो कोविड का टाइम है तो उस चीज़ से हम जस्टिफाई कर सकते हैं कि हाँ ये प्रॉब्लम थी कि जिसकी वजह से एक्सपेंस ज़्यादा हुए और कंपनी लॉस में चली गई। लेकिन कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, यानी कि कंपनी जो काम करती है वहाँ से उसे ऑपरेशन से पैसे जो आए हैं वो काफ़ी ज़्यादा हुए हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो आपको कंसीडर करनी चाहिए, क्योंकि अब ये स्टॉक सच में ओवर वैल्यू हो चुका है, ओवरबाउट के जोन में जा चुका है। रीज़न क्या है? देखिए, मार्केट कैप इसकी पाँच हज़ार दो सौ चौरानवे करोड़ बता रहे हैं, लेकिन मार्केट कैप रियलिटी में कम है। ये स्टॉक में इतनी ज़्यादा बूस्ट आ चुका है, स्टॉक इतना ज़्यादा भाग चुका है, जिसकी वजह से मार्केट कैप इंक्रीज हो चुकी है। तो ये चीज़ आपको समझनी चाहिए। स्टॉक पीई की बात करें, अगर स्टॉक हाई और लो की बात करें, फिफ्टी टू वीक लो कंपनी ने बनाया था दो रुपये पचासी पैसे, और मैंने स्टॉक को खरीदा था तकरीबन दस रुपये पर अच्छी खासी क्वांटिटी में, और अभी ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है थर्टी एट पॉइंट फोर रुपीज़ के ऊपर। और अगर हम इसकी पीई की बात करें तो देखिए स्टॉक का पीई है ना, वो हमेशा फोर्टी से नीचे होना चाहिए। और यहाँ पर आप देखिए कि five lakh twenty nine thousand four hundred nine का पी है, मतलब कि हद से ज़्यादा पी चला हुआ है इसका। अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, जो कि मिनिमम फिफ्टीन या फिर सिक्सटीन होना चाहिए। और रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। कंपनी इस टाइम बिल्कुल भी इस प्राइस को जस्टिफाई यहाँ पर नहीं करती। स्टॉक बुरा नहीं है, कंपनी अच्छा काम कर रही है। कंपनी के जो अभी अगर हम बात करें कंपनी के काम के बारे में, तो कंपनी की बाइक की अभी डिलीवरी उठानी हुई शुरू हुई थी और दो घंटों के अंदर अंदर उन्होंने अपना पोर्टल बंद कर दिया और उसके बाद उन्होंने नई डिलीवरी लेनी बंद कर दी। लेकिन आप एक और चीज़ समझिए कि अगर इसका मैं मैक्स चार्ट निकालूँ अब तो आप देख सकते हैं कि कंपनी लगातार ऊपर जा रही है। कंपनी ने आपको, अगर हम बात करें सिर्फ एक साल की, तो कंपनी ने आपको छः सौ चालीस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न दे दिए हैं। और अगर बात करें पिछले एक मंथ की, तो एक मंथ में आपको एक सौ चौबीस परसेंट के रिटर्न देखने के लिए मिले हैं। अभी ये स्टॉक ओवरबाउट जोन में जा चुका है। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ ऐसी ही एक और, देखिए यह है बायोफिल, मैंने इस पर भी इन्वेस्टमेंट करी थी और अच्छे खासे रिटर्न कमाए थे। यहाँ पर भी सेम चीज़ हुई थी, कंसोलिडेट चला हुआ था और एकदम से यहाँ पर बूस्ट देखना शुरू देखने को मिला। एक जो स्टॉक आपको, आप यह देखिए कि दो रुपये तीन रुपये का स्टॉक था, उसने अपना हाई कितना बनाया था, तीन सौ चालीस रुपये तक। उसके बाद में यहाँ पर वापस से ये डंप कर दिया गया। इसको बोलते हैं पंप एंड डंप। इसमें फ़ायदा उठाते हैं सिर्फ ऑपरेटर्स जो अच्छा खासा मार्केट में पैसा लगाते हैं और उसके बाद स्टॉक को पंप कर देते हैं। जब स्टॉक अच्छा खासा पंप हो जाता है तो वो अपनी जितनी भी होल्डिंग होती है उसे कम करके नीचे आ जाते हैं, बाहर निकल जाते हैं और फंसता कौन है, रिटेल इन्वेस्टर। सेम कहीं ना कहीं अब ये सीन रतन इंडिया में भी हमें देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि स्टॉक देखिए एक चीज़ अच्छी है, कंपनी काम अच्छा कर रही है। मैं आपको ये नहीं बोल रहा कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, मैंने खुद करी है, लेकिन अपनी इन्वेस्टमेंट में से आपको थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर करके रखनी चाहिए कि इन केस अगर यहाँ पर स्टॉक्स में आपको गिरावट देखने के लिए मिले तो जितना ये स्टॉक ऊपर गया है उतनी ही यहाँ पर आपको अच्छी खासी गिरावट देखने के लिए मिलेगी। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना चाहिए। बाकी स्टॉक बुरा नहीं है। थोड़ी सी और स्टॉक के बारे में बात करते हैं। तो यह है एक शेयर का शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो देखिए 75% की होल्डिंग अराउंड प्रमोटर के पास है, जो कि बड़ी ही अच्छी बात है। यहाँ पर उसके बाद अगर बात करें एफ ने भी यहाँ पर अच्छी खासी होल्डिंग रखी हुई है, पब्लिक के पास भी यहाँ पर 60% की होल्डिंग है। तो मैं आपको यहाँ पर सिर्फ इतनी सी एडवाइस दूंगा कि अगर आपके पास ये स्टॉक ये स्टॉक है तो प्लीज़ अपना स्टॉप लॉस लेके चलें। यहाँ पर अगर आप अपना स्टॉप लॉस लेके नहीं चलते तो आपको यहाँ पर भारी नुकसान हो सकता है, क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं इतने टाइम से मार्केट में हूँ, पाँच छः साल में मैंने जब भी देखा कि ऐसे कोई स्टॉक बहुत ज़्यादा ऊपर जाता है तो उतनी ही स्पीड से वो नीचे भी आता है। कंपनी सिर्फ एक बाइक ही बना रही है, कोई सोना चांदी तो बना नहीं रही कि कंपनी ने अंदर ऐसी फैक्ट्री बनाई है कि एक तरफ से आलू डालो दूसरी तरफ से सोना निकालो कि भाई सोना बिके जा रहा है और आप उससे पैसे कमाए जा रहे हो। तो प्लीज़ इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, ये स्टॉक अब थोड़ा सा रिस्की हो चुका है। बाकी दोस्तों अभी के लिए इतना ही। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट करके ज़रूर पूछेगा, हमारी कोशिश होगी आपको एक जेन्युइन आंसर दे सकें। अभी के लिए दोस्तों इतना ही।